Hello student, welcome to all of you on cracknow. Crack now पे जय सिंह मैं स्वागत करता हूं आपका। बच्चों, mains answer writing series में हम डेली एक क्वेश्चन आपके सामने लेके आते हैं और उस पर डिस्कशन करते हैं कि उसका आउटलाइन क्या हो सकता है। आप लोग बड़ी संख्या में इसमें शामिल हो रहे हैं, डेली आप लोग की संख्या बढ़ रही है और आप जो है अधिक नंबर में अपने आंसर लिखकर भेज रहे हो। ये हम एक संस्थान के रूप में बहुत खुशी होती है कि बच्चे अपना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और वो answer writing की प्रैक्टिस कर रहे हैं। उसी कड़ी में, उसी सीरीज में आज हम लेके आए हैं एक नया क्वेश्चन आपके लिए। तो जो सबसे पहले इस वीडियो को अपने स्टडी सर्कल में, अपने फ्रेंड जोन में शेयर कर दीजिए ताकि उन बच्चों तक हमारी रीच पहुंच पाए जो सचमुच में तैयारी करते हुए और अपना जो सुधार है वो करना चाहते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन के आउटलाइन को हम डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है, बच्चों पर सोशल मीडिया के सकारात्मक तथा नकारात्मक प्रभाव का उल्लेख कीजिए, साथ ही बच्चों द्वारा सोशल मीडिया का अधिक उपयोग से संबंधित चिंताओं का समाधान जो है वह भी प्रस्तुत कीजिए। तो बच्चों के संदर्भ में यह केंद्रित है आपका क्वेश्चन, बच्चों और सोशल मीडिया। जस्ट मिनट बच्चों, आपका जो क्वेश्चन है वह बच्चों और सोशल मीडिया के संदर्भ में है। इसके सकारात्मक तथा जो नकारात्मक प्रभाव हैं इस पर हमें उसके प्रभाव का उल्लेख करना है। साथ ही बच्चों द्वारा सोशल मीडिया का अधिक उपयोग से संबंधित जो चिंताएं हैं उसके संबंध में जो समाधान है उसको भी प्रस्तुत करना है। चिंताएं जिस रूप में है उसका समाधान क्या हो सकता है उसे हमें देखना है। तो क्वेश्चन का जो एक आउटलाइन है वह बेसिकली आपके कहा जाए तो जो तकनीकी डेवलपमेंट हुआ है और फिर जो सोसाइटी ने एक चेंजेस लिया है उसके संदर्भ में आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आप शुरुआत अपनी इस रूप में कर सकते हैं इंट्रोडक्शन में कि बढ़ते तकनीकी के दौर में सोशल मीडिया का विस्तार बहुत अधिक हो चुका है और यह जो है सामाजिक कनेक्टिविटी का एक बहुत बड़ा रूप शामिल, बहुत बड़ा रूप उभर कर सामने आया है, जिसमें बच्चों, बूढ़ों से लेकर जो एक हर वर्ग है वह इसमें शामिल हो रहा है। तो इसके जो डायमेंशन है, इसकी जो एक प्रासंगिकता पूरे विश्व में, पूरे समाज के रूप में है, तो आप उसको प्रेजेंट करोगे अपने इंट्रोडक्शन में। फिर हम देखेंगे कि बच्चों पर सोशल मीडिया के जो सकारात्मक प्रभाव हैं वह किस प्रकार से हैं। तो आप सोचते होंगे कि क्या सकारात्मक प्रभाव हो सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा विशेष तौर पे सोचें तो आपको कई सारे एंगल मिल जाएंगे, वही चीज आपको यहाँ पे डिस्क्राइब करनी है। तो अगर हम देखें तो पहले जो अगर बेनिफिट अगर हम देखें तो सोशल मीडिया के जो सकारात्मक प्रभाव, उसमें सामाजिक कनेक्टिविटी आती है। तो इसको हम देखते हैं सोशल मीडिया के सकारात्मक प्रभाव किस पे? बच्चों पर। बच्चों पर सोशल मीडिया के सकारात्मक प्रभाव। तो पहला जो पॉइंट है सकारात्मक प्रभाव पर, यह सोशल कनेक्टिविटी को बढ़ावा देता है। सोशल कनेक्टिविटी को बढ़ावा देता है। आपने देखा होगा कि जो एक समाज बच्चों का घर से शुरू होता है, वह इसमें दायरा बढ़ता चला जाता है। कई अजनबी भी ऐसे दोस्त बनते हैं और रिश्तेदारों का एक आपसी सामूहिक ग्रुप होता है, तो सभी कनेक्ट रहते हैं आपस में। तो यह जो होता है सामाजिक कनेक्टिविटी बढ़ाता है और यह प्लेटफॉर्म जो है बच्चों को दोस्तों और परिवार के साथ एक जो अंतर संबंध होता है उसको विकास करने में, डेवलप करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो पहला पॉइंट आपका सामाजिक कनेक्टिविटी हो गया। सेकेंड पॉइंट जो हम देखें तो सूचना तक पहुंच को बढ़ाता है। यह सूचना तक पहुंच जो है उसको बढ़ाता है, सूचना तक पहुंच इसको बढ़ाता है। तो जिस प्रकार से हम देखें तो ढेर सारी जो सूचनाएं हैं शैक्षिक संसाधनों और समाचारों तथा विविध दृष्टिकोण तक एक पहुंच प्रदान करता है सोशल मीडिया। तो इस रूप में भी आप लिख सकते हो, विभिन्न सूचनाओं तक यह पहुंच बढ़ाता है। तीसरा, रचनात्मक और अभिव्यक्ति जो एक बच्चों की होती है उसको एक सोशल प्लेटफॉर्म पर रखता है। तो रचनात्मक रचनात्मक जो अभिवृत्ति है, रचनात्मकता एवं अभिवृत्ति में वृद्धि करता है। तो आपने देखा होगा जिस प्रकार से जो एक आज के टाइम में छोटे बच्चे भी कंटेंट क्रिएटर बन के उभर रहे हैं, कुछ तो पढ़ा रहे हैं, एजुकेटर बन सकते हैं, कुछ जो भी एक नैसर्गिक प्रतिभा उनकी है उसके वो इनकलकेट करते हैं और वो प्रेजेंट करते हैं विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। तो यह कहीं ना कहीं उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी, एक अवसर प्रदान करता है उनको एक बेनिफिट देता है, उनको एक सकारात्मक प्रभाव यह हम कह सकते हैं। इसके अलावा सहायता नेटवर्क के रूप में यह बच्चों के लिए लाभदायक होता है। सहायता नेटवर्क के साथ पर अगर हम कहें तो ऑनलाइन समुदाय, फोरम, मानसिक चिकित्सा जैसी अगर समस्याएँ हैं तो उसमें जो एक धमकाने या भेदभाव करने वाली जो प्रवृत्ति होती है उसको एक ग्रुप बनाकर एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करके उससे लड़ने के लिए कैंपेन चलाया जा सकता है इन बच्चों द्वारा। तो यह कहीं ना कहीं जो सहायता नेटवर्क है उसको बढ़ावा देता है। सहायता नेटवर्क सहायता नेटवर्क को बढ़ावा देता है। सहायता नेटवर्क को बढ़ावा देता है। तो यह एक आपका पॉइंट हुआ। अगर हम देखें तो इसमें जो कौशल विकास है वह भी उभर कर सामने आता है। कौशल विकास किस रूप में उभर कर सामने आता है? तो विभिन्न जो डिजिटल टूल है या फिर जो कंटेंट क्रिएटर संबंधी जो टूल है और डिजिटल साक्षरता के साथ साथ जो ऑनलाइन सहयोग होता है जुड़ने का, वह एक स्किल प्रोवाइड करता है कम्युनिकेशन को लेके, लर्निंग को लेके, बढ़ावा देने को लेकर। तो कहीं ना कहीं यह जो है कौशल विकास में भी वृद्धि करता है। तो आपका पाँच पॉइंट ये हो जाएगा, कौशल विकास में वृद्धि, कौशल विकास में वृद्धि। तो कौशल विकास में वृद्धि सहायता नेटवर्क को बढ़ाता है, रचनात्मकता एवं जो अभिवृत्ति है उसमें वृद्धि करता है, सूचनाओं तक पहुँच जो है उसको तेज करता है, फास्ट करता है और इसके साथ ही सोशल कनेक्टिविटी जो है उसको बढ़ाता है। तो यह सकारात्मक पॉइंट है सोशल मीडिया के जो हमने देखा बच्चों के संदर्भ में। अब नकारात्मक पॉइंट भी है जिसको आपसे पूछा गया है कि क्या नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं सोशल मीडिया को बच्चों पर, तो हम देखते हैं बच्चों पर बच्चों पर सोशल मीडिया के नकारात्मक प्रभाव। बच्चों पर सोशल मीडिया के नकारात्मक प्रभाव क्या होते हैं इसको हम देखते हैं। तो साइबर बुलिंग की संभावना बनी रहती है। छोटे बच्चे जिन्हें अपने अधिकारों के बारे में ज़्यादा पता नहीं है वह साइबर फ्रॉड के, साइबर बुलिंग के शिकार हो सकते हैं। उनसे जो एक छेड़खानी करने वाले अराजक तत्व हैं वह इसका फायदा उठाकर उन्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो साइबर बुलिंग के शिकार होने की संभावना, साइबर बुलिंग के शिकार होने की संभावना बनी रहती है। तो कुछ जो ऐसे अराजक तत्व हैं जो नुकसान पहुंचा सकते हैं बच्चों को, तो यह ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म है उसके जाल में आकर साइबर बुलिंग के शिकार होने की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा जो गोपनीयता संबंधी मुद्दे होते हैं, जो प्राइवेसी संबंधी मुद्दे होते हैं, वह एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आ जाता है, जिससे दूरगामी प्रभाव उसका निगेटिव रूप में पड़ सकता है। अगर हम देखें तो व्यक्तिगत जानकारी, फोटोज, वीडियोज, यह जो होता है एक सुरक्षा जो होती है उसको कहीं ना कहीं भेदने का कार्य करते हैं फ्यूचर में। तो जिससे पहचान की चोरी और पीछा करना या फिर ऑनलाइन शिकार के माध्यम से उनसे धन वसूली करना, इस तरह की समस्याएं उभर कर सामने आती हैं। तो गोपनीयता संबंधी जो चिंताएं हैं वह बढ़ जाती हैं। गोपनीयता संबंधी चिंताएं, गोपनीयता संबंधी चिंताएं जो है वह बढ़ती हैं। तो दो साइबर बुलिंग के शिकार होने की संभावना, गोपनीयता संबंधी चिंताएं। इसके अलावा अगर हम देखें तो एक अजीब सी लत और व्याकुलता उनमें डेवलप हो जाती है। आपने देखा होगा कि जब भी कोई, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जब कोई पोस्ट करते हैं, वीडियो डालते हैं, तो उनके अंदर लाइक पाने की बेचैनी, कमेंट पाने की बेचैनी, अपने आप को जो एक पॉपुलर फेम होता है उसके रूप में देखे जाने की जो एक चंचलता होती है वह व्याकुलता का रूप धारण कर लेती है। तो इससे बच्चे एडिक्ट और व्याकुल होने की संभावना बढ़ जाती है। तो आप लिख सकते हैं कि लत और लत और व्याकुलता जो है उसमें वृद्धि होने की संभावना रहती है। लत और व्याकुलता जो है बच्चों में यह देखने को मिलती है। और क्या नुकसान हो सकते हैं सोशल मीडिया के? तो इसमें आपके साथ जो है तुलना और आत्मसम्मान की भावना, यही जब मैंने आपको बताया कि जब वो पोस्ट करते हैं तो उनके अंदर जो लाइक पाने की एक जो क्यूरियोसिटी होती है वह कहीं ना कहीं एक अपेक्स स्टेज पर जाकर जो आत्मसम्मान है या फिर जो तुलना है वह इनके लिए नुकसानदायक हो सकती है। वह अपना कंपैरिजन दूसरों के से करने लगते हैं और अगर वहाँ पर वह सम्मान, वह तुलना उनके निगेटिव होती है, उनके पॉजिटिव रूप में नहीं होती, तो वहाँ पर खतरे जो है और बढ़ने की संभावना हो जाती है। तो तुलना और जो आत्मसम्मान है उसकी जो चिंता है वह उसमें वृद्धि होती है। तुलना और आत्मसम्मान।
तुलना और आत्मसम्मान, इसका जो एक व्याकुलता है वह बढ़ता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो नुकसान में गलत सूचना और प्रभाव। हर सूचना सोशल मीडिया पे जो सर्कुलेट होती है वह एक्यूरेट नहीं होती, वह कुछ फेक होती है, कुछ चीज़ें होती हैं जो एक बनावटी रूप में प्रस्तुत की जाती है। तो इससे जो एक मानसिक विकास या फिर मन में जो बैठने वाली संभावना रहती है वह यह रहती है कि उस बच्चे का प्रॉपर विकास जो है सूचनाओं और तथ्यों के माध्यम से वह तोड़ मरोड़ कर पेश होता है और वही उसके दिमाग में घर कर जाता है। तो इन फ्यूचर वह उस तथ्य जो वास्तविक सत्य है उसे एक्सेप्ट करने को लेकर तैयार नहीं होता। तो यह कहीं ना कहीं जो गलत सूचना और उसका प्रभाव जो होता है बहुत व्यापक हो जाता है। गलत सूचना और प्रभाव जो है वह बढ़ जाता है। तो यह इस रूप में कुछ निगेटिव पॉइंट हैं जो हमने देखे हैं। और अब जो क्वेश्चन का दूसरा पार्ट था जिसमें आपसे पूछा गया था कि बच्चों द्वारा सोशल मीडिया पर जो समाधान, जो चिंताएँ हैं, उसका समाधान किस रूप में हो सकता है। तो अगर आप देखेंगे तो ए, कुछ चीज़ें जो हैं समाधान के रूप में अगर हम देखें तो समाधान कैसे हो सकता है। एक समाधान तो इस रूप में हो सकता है कि जो बच्चों के माता-पिता हैं वह मार्गदर्शक के रूप में काम करें। बच्चों के माता-पिता मार्गदर्शक के रूप में काम करें। इससे क्या होगा कि जो प्रॉपर गाइडलाइन होती है, एक जो सिक्योरिटी बच्चों के लिए होती है और एक निगरानी जो होती है वह अगर हो रही है तो बच्चा आपका क्या कर रहा है, किस चीज़ तक पहुँच है उसकी, वो अगर आपको पता होगा तो पेरेंटिंग लॉक आप लगा सकते हैं, जिससे जो एक नुकसान व्यापक तौर पर होने की संभावना रहती है उससे बचाया जा सकता है। तो एक पेरेंटिंग जो होती है वह जरूरी हो जाती है देखभाल के रूप में, मार्गदर्शक के रूप में। दूसरा, डिजिटल साक्षरता। बच्चों के बीच बैठकर उनसे जो डिजिटल लिटरेसी है इसका प्रभाव है उस पर बात करें तो डिजिटल साक्षरता को आप जो है बढ़ावा देते हैं। तो डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देने पर यह जो है बच्चे जो है इसकी समझ को पहुंचेंगे और जो उनका एक जो बैड हैबिट है या फिर अधिक टाइम तक स्क्रीन दे, देना, स्क्रीन पर देना, सोशल मीडिया के टाइम सोशल मीडिया पर व्यतीत करना, वह इनके लिए जो है एक अवेयरनेस फैलाएगा। तो आपका डिजिटल साक्षरता भी इस रूप में महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा जो हमने बात की, स्वस्थ स्क्रीन टाइमिंग का एक निर्धारण होना चाहिए। समाधान क्या है? जो स्वस्थ स्क्रीन टाइम का निर्धारण। स्वस्थ स्क्रीन टाइम का निर्धारण से तात्पर्य होता है कि एक हेल्दी स्क्रीन टाइम होना चाहिए, ये ना कि आपके दिन के आठ से नौ घंटे, दस घंटे सोशल मीडिया और मोबाइल पर गुजर रहे हैं, लैपटॉप पे जो आधुनिक गजट गजट्स हैं उस पर गुजर रहे हैं। यह आपके जो जो एक निगेटिव इम्पैक्ट इस रूप में भी डाल सकता है कि आपके जो कार्य करने की क्षमता और साथ ही जो क्रिएटिविटी होती है वह कहीं ना कहीं सप्रेस होने लगती है। किताबों से आप दूर भागने लगते हो, व्याकुलता और एक जो चंचलता होती है मन की वह बहुत तीव्र विकसित होती है। तो यह इसके निगेटिव परिणाम हैं। तो इसके रूप में अगर हम देखें तो स्वस्थ स्क्रीन टाइम का निर्माण होना चाहिए, एक निर्धारण होना चाहिए कि इतने घंटे या फिर जो एक बाहरी एक्टिविटी है उसमें इन्वॉल्व करना चाहिए, तो इस रूप में हो सकता है। फिर सुरक्षित ऑनलाइन वातावरण का विकास करना। सुरक्षित ऑनलाइन वातावरण का विकास किस रूप में हो सकता है? सुरक्षित सुरक्षित ऑनलाइन सुरक्षित ऑनलाइन वातावरण का विकास किस रूप में हो सकता है? तो बच्चों के लिए जो सकारात्मक और सुरक्षित जो डिजिटल वातावरण बनाने के लिए ऑनलाइन ऑनलाइन सुरक्षित प्लेटफॉर्म, आयु आयु जो उपयुक्त सामग्री होती है उनके लिए ऐसे कंटेंट प्रोवाइड करना जो उनकी एज को मैटर करता हो, उनकी एज से संदर्भित हो, उसको प्रस्तुत करना। दुर्व्यवहार या फिर उत्पीड़न संबंधी जो प्रभावी रिपोर्टिंग होती है उसके संबंध में उनमें जागरूकता पैदा करना, यह कहीं ना कहीं जो उनकी सुरक्षा है उसको सुदृढ़ करता है। तो जो ऑनलाइन मानक हैं सुरक्षा के, उससे बच्चों के बीच डिस्कस करना चाहिए, उससे उन पर प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा सकारात्मक उपयोग पर बढ़ावा दें। सकारात्मक उपयोग से तात्पर्य यही होता है कि बच्चों में सीखने की कला, जो रचना रचना रचनात्मकता है, जो क्रिएटिविटी है और जो सामाजिक संबंध के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, उसी दायरे में उनको एक जो कहते हैं कि उसी दायरे में उनको बांध कर रखना, यह कहीं ना कहीं उनके लिए बेहतर साबित होगा। तो सकारात्मक उपयोग को बढ़ावा देने संबंधी कार्य किया जाना चाहिए। ठीक है, सकारात्मक उपयोग को बढ़ावा देना। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट हैं जिस पर हम अगर काम करें तो जो चिंताएँ हैं उनके नुकसान को लेकर, निगेटिव प्रभाव को लेकर, उस पर कमी की जा सकती है। तो एक संतुलित दृष्टिकोण रखते हुए जो है उसको बढ़ावा देना, संतुलित दृष्टिकोण को बढ़ावा देना, साथ ही डिजिटल साक्षरता को बढ़ावा देना और सहायक रिश्ते को बढ़ावा देना, जो सोशल मीडिया पे सोशल कनेक्टिविटी है उसको बढ़ावा देना, और साथ ही समुदायों में ऑनलाइन समुदायों में शामिल होने के लिए जो विभिन्न जिम्मेदार प्रौद्योगिकियां हैं उनका एक नियमित तौर पर रेगुलेटिव इस्तेमाल बच्चों के रूप में करना चाहिए। यह कहीं ना कहीं आपके जो सामाजिक, भावनात्मक, संज्ञानात्मक जो नॉलेज है उस पर जो एक अति होती है उस पर रोक लगाने का काम करता है और आपको बच्चों के मध्य जो एक सोशल नॉलेज होता है उसको स्प्रेड करने का कार्य यह करता है। तो आप इस तरह से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। और भी अपने कुछ क्रिएटिव पॉइंट अगर आपको आते हैं कि और ये सजेशन दिया जा सकता है तो आपका welcome है। कमेंट बॉक्स में आप अपने सजेशन को दीजिए, हम उससे अपने आंसर में शामिल करेंगे और यह चीज़ आपके लिए भी बेनिफिट होगी और हमारे लिए भी हमारा जो ज्ञानवर्धन है वह करेगी। तो बच्चों, आप लोग अपना आंसर इस रूप में लिखते रहा कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वैसे बच्चे जिन्हें हमारी नीड है वह हम तक पहुंच सके। इस वीडियो को, इस क्वेश्चन को आप लिखकर हमारे टेलीग्राम चैनल पे सबमिट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहां पे आपको सबमिट करना है, तो आप उससे चैनल को ज्वाइन कर लेना और आप उसे लिखकर सबमिट करो। विद इन 72 आवर्स आपको आपका रिव्यू दिया जाएगा। और किसी भी जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर जो कि nine seven one eight nine zero one three zero one है, इस पर कॉल कर सकते हैं, इस पर इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नए क्लास में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए। Have a great day. जय हिंद।